हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो जिस टॉपिक के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं इस एनालिसिस के वीडियो में, वो है नेशनल Financial Reporting Authority यानी कि राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण। और इस बारे में जो है हम डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि इसका जो की पॉइंट्स जो है, जो कि गठन या पृष्ठभूमि या संगठन या मतलब ये इसका पावर क्या है और ये क्या है, इसका कर्तव्य क्या है, ड्यूटीज़ क्या है, तो इन सभी के बारे में जो हम डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का ये जो डिस्कशन है वो शुरू करते हैं। तो अभी ये जो है राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण यानी कि national Financial Reporting Authority NFRA कंपनियों, पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज और ऑडिटरों का जो है एक सत्यापित एवं सटीक डेटाबेस तैयार करने की प्रक्रिया में है, जो कि इसके नियम किया दायरे में आते हैं। और अभी इस संबंध में जो है NFRA भारत में कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय यानी कि ministry of corporate affairs MCA के कॉरपोरेट डेटा प्रबंधन, कॉरपोरेट डेटा मैनेजमेंट CDM प्रभाग और तीन मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंजों के साथ जो है ये जुड़ा हुआ है। तो अभी इसके बारे में जो है हमने थोड़ा सा मतलब जान लिया है कि ये किस लिए है, क्या है। तो अभी जो है इसका कुछ जो कि मतलब मुख्य जो मतलब जो बिंदु जो यानी कि जो की पॉइंट्स जो है उन सभी के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो अभी जो है पहले जो आता है इसका गठन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन। तो अभी भारत सरकार द्वारा जो है NFRA का जो गठन वर्ष जो है 2018 में कंपनी अधिनियम की धारा 132 के तहत किया गया था, यानी कि इसका जो मतलब इसको जो गठन किया गया था इसका वो 2018 में किया गया था कंपनी अधिनियम की धारा 132 के तहत। और ये एक लेखांकन ऑडिट नियामक संस्था है। तो अभी ये जो है ये अभी एक ऑडिट रेगुलेटर है। और उसके बाद जो है इसकी पृष्ठभूमि यानी कि बैकग्राउंड आता है। तो फिर अभी पंजाब नेशनल बैंक सहित विभिन्न कॉरपोरेट घोटालों में जो है लेखाकारों तथा institute of chartered accountants of India की कथित खामियों के जांच के दायरे में आने के बाद जो है अभी NFRA के गठन का ये निर्णय लिया गया था। तो अभी ये जो निर्णय जो लिया गया था इसलिए लिया गया था क्योंकि पंजाब नेशनल बैंक सहित विभिन्न कॉरपोरेट घोटालों में जो लेखाकारों को तथा institute of chartered accountants of India की जो कथित जो खामियां जो है उसकी जांच के लिए आ, मतलब उसके लिए ये मतलब गठन किया गया था NFRA। और उसके बाद जो आता है संगठन, कंपोजिशन तो संगठन जो है इसमें एक अध्यक्ष होता है और ये अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन होता है चेयरपर्सन और वो जो है वो अभी जो कि लेखाकर्म, लेखांकन, वित्त अथवा विधि में विशेषज्ञता रखता हो तथा इसकी नियुक्ति जो है केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। और ऐसे ही अन्य सदस्य भी शामिल होते हैं जिनकी संख्या पंद्रह से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो ये जो संगठन जो है वो है। देन उसके बाद जो है आता प्रकार्य और कर्तव्य, यानी कि फ़ंक्शंस एंड ड्यूटीज़। तो अभी देखिए कि केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदन के लिए जो है लेखाकर्म और लेखा परीक्षा नीतियों तथा कंपनियों द्वारा अपनाए जाने वाले मानकों की अनुशंसा करना है। लेखांक लेखाकर्म मानकों और लेखा परीक्षा मानकों के द्वारा जो है मतलब आ, उसको जो है लागू करना तथा इनके अनुपालन की निगरानी करना है। यानी कि लेखाकर्म मानकों और लेखा परीक्षा मानकों को जो है लागू करना तथा इनके अनुपालन की निगरानी मतलब करना है इसका ड्यूटी। और ऐसे ही मानकों सहित अनुपालन सुनिश्चित करने वाले व्यवसायों की जो कि सेवा की जो गुणवत्ता है उसका पर्यवेक्षण करना है। और उसके अलावा भी जो है सार्वजनिक हित की रक्षा करना इसका मतलब ड्यूटीज़ है, इनके ड्यूटीज़ और फ़ंक्शंस है। देन उसके बाद जो है शक्ति यानी कि पावर्स तो पावर्स क्या है? तो ये जो है ये पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटीज के रूप में नामित कंपनियों और निकायों के निम्नलिखित वर्गों से संबंधित जाँच कर सकता है। यानी कुछ जो पॉइंट्स जो है उसके बारे में मतलब ये जाँच कर सकता है। जैसे कि ऐसी कंपनियाँ जिनकी प्रतिभूतियाँ भारत में या भारत के बाहर किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध है, ऐसी असूचीबद्ध जो सार्वजनिक कंपनियाँ जिनकी प्रदत्त पूंजी 500 करोड़ रुपए से कम हो सॉरी कम ना हो अथवा वार्षिक कारोबार जो है वो 1000 करोड़ रुपए से कम ना हो, या फिर तत्काल पूर्ववर्ती वित्तीय वर्ष के जो थर्टी फ़र्स्ट मार्च तक जो कुल बकाया ऋण या डिबेंचर और जमाए 500 करोड़ रुपए से कम ना हो। और बीमा कंपनियाँ जो है, Banking कंपनियाँ, बिजली उत्पादन अथवा आपूर्ति से जुड़ी कंपनियाँ हैं। पेशेवर या अन्य कदाचार सिद्ध होने पर जो है इसे निम्नानुसार जुर्माना लगाने का मतलब आदेश देने की शक्ति प्राप्त है। और मतलब जो कि जैसे कि व्यक्तियों के मामले में एक लाख रुपए से कम नहीं, लेकिन ये राशि प्राप्त होने वाले फ़ीस के पाँच गुना तक बढ़ सकती है। उसके बाद और भी एक जो है तथा इसके अलावा भी जो है फर्मों के मामले में जो है दस लाख रुपए से कम नहीं, लेकिन इस राशि प्राप्त फ़ीस के दो मतलब दस गुना तक वृद्धि की जा सकती है। और इसके खाते की जो निगरानी जो है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कि controller sorry controller and auditor general CAG द्वारा की जाती है। और इसका जो हेड ऑफ़िस जो है वो है नई दिल्ली में।
तो आज के इस वीडियो में इतना ही है। आशा करती हूँ कि ये वीडियो जो है आपके आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक आप लोगों ने, और शेयर भी कीजिएगा। और ऐसे वीडियोस को बनाने के लिए हमें बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है और बहुत ही रिसर्च की ज़रूरत होती है, तभी ये ऐसे वीडियोस बन मतलब बन पाते हैं। तो इसलिए जो है हमारे इन जो वीडियोस को जो है हमारी जो सब मतलब जो मेहनत को जो है आप लोग सपोर्ट करेंगे ऐसा आशा करती हूँ। सो ऐसे ही हमारे वीडियोस को देखते रहिएगा और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care, जय हिंद।